हेलो बच्चों, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हो biology wala. फिर से लेकर के आए नेक्स्ट पार्ट अपनी वीडियोज का, जो कि हमारी सीरीज चल रही है क्वेश्चंस वाली NEET की प्रैक्टिस के लिए। तो ये ये हमारी लास्ट वीडियो है जिसमें कि आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन प्लांट के क्वेश्चन देखोगे। तो चार, इससे पहले कि तीन वीडियो आपकी जो प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी आपको, वहाँ पर जाकर के देख लेना वहाँ से, ठीक है ना। तो एक एक सवाल के साथ में आपको छोटा छोटा CONCEPT मिल रहा है। लगातार आप हमारे साथ सवाल करोगे तो आपका बहुत फ़ायदा होने वाला है। मतलब आपको चीज़ें जो है वो क्लियर होती रहेंगी और साथ ही साथ आपकी प्रैक्टिस होगी। और ज़्यादा टाइम आपका हम नहीं लेंगे क्योंकि ये वीडियो रहेगी आपकी दस मिनट की या उससे भी कम टाइम की। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरू, ज़्यादा टाइम नहीं खराब करते हैं। पहला सवाल हमारा ये रहा भैया, पहला सवाल हमारा largest cell of the embryo sac की, एम्ब्रियो सैक की सबसे बड़ी सेल कौन सी होती है? तो देखिए यार, आपको पता होना चाहिए कि एम्ब्रियो सैक जो है वो आपका फीमेल गैमेटोफाइट होता है। उसके अंदर ये जो सेल है ना, उसके अंदर एंटीपोडल तीन यहाँ रहती है छोटी छोटी, एक एग एग और दो सिनर्जिड यहाँ रहती है। तो बड़े वाली सेल सेंटर वाली होती है जिसमें कि आपके दो पोलर न्यूक्लियाई मिलते होते हैं। तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा सेंट्रल सेल, ठीक है ना। नेक्स्ट सवाल हमारा है the endothecium is help in dehiscence of anther, ध्यान रखना, and perform the function of protection, help in dispersal of pollen grain. तो यार यहाँ पर देखो डिस्पर्सल ऑफ पॉलन ग्रेन की बात नहीं है, डिस्पर्सल ऑफ पॉलन ग्रेन नहीं कराती है, पर हाँ डाइजेशन ऑफ एंथर में काम कराती होती है एंडोथीशियम, क्योंकि जहाँ से एंथर आपका जो स्टोमियम होता है, जो उसका माउथ होता है, वहाँ से आपके एंडोथीशियम पतली होती है, हाइग्रोस्कोपिक होती है, नमी को सोखती है, अंदर की तरफ मुड़ती है और एंथर खुल जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है, अगर आप प्रोटेक्शन भी करते हैं, जी बिल्कुल प्रोटेक्शन करती होती है, तो यहाँ आपका ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर चार, one and two both. Next सवाल हमारा है the pollinia are present in. देखो यार बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। कुछ जगह पर आप देखो कि पॉलन ग्रेन जो है दो एंथर लोब होती है ना एंथर की, तो वो एंथर लोब के दो पॉलन ग्रेन होते हैं वो कुछ इस तरह से एक साथ जुड़े हुए दिखाई देते हैं आपको। मतलब सारे जो पॉलन ग्रेन होंगे वो यहाँ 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 पर भरे होंगे आपके बहुत सारे, मतलब दो एंथर लोब आपकी इस तरह से जुड़ी हुई दिखाई देती है, इनके अंदर बहुत सारे पॉलन ग्रेन होते हैं। तो ऐसा ज़्यादातर आपको कहाँ देखने को मिलता होता है, ऑर्किड्स में देखने को मिलता है। लेकिन भैया ध्यान रखना कैलाट्रॉपिस में भी और ऑर्किड में भी दोनों में ही आपको क्या देखने को मिलता है, पोलिनिया देखने को मिलता है। इंपॉर्टेंट है बहुत, कई बार ये फैमिली के नाम से पूछते हैं। कैलोट्रॉपिस की फैमिली होती है एपोसाइनेसी, ये ध्यान रखोगे एपोसाइनेसी का मेंबर होता है कैलोट्रॉपिस, और इसमें आपके पोलिनियम होते हैं। ऑर्किड आपके ऑर्किडेसी के मेंबर होते हैं, इनमें भी आपके पोलिनियम होते हैं। ऑर्किड में आपको पता है स्मॉल फ्लावर होते हैं, छोटे फ्लावर होते हैं, तो ये छोटे फ्लावर को पोलिनेट करने के लिए ये बनाए जाते हैं, थोड़ी स्पेशल बात है ये, ठीक है ना। तो ऑप्शन आपका होगा fourth, one and two both. Next सवाल हमारा है the essential whorls of the flower are, भैया जो आपके फ्लावर के वर्ड जो एसेंशियल होते हैं, काम के जो होते हैं, मतलब वो वाले, तो सेपल पेटल तो ज़्यादा काम के नहीं होते हैं, रिप्रोडक्शन में कोई मदद नहीं करते, वो आपके एसेसरी पार्ट्स होते हैं। तो नेसेसरी आपके होते हैं जो वो की अंदर वाले, मतलब एंड्रोसियम और गायनीशियम। तो बिल्कुल आसान सवाल है, ऑप्शन होगा आपका नंबर थर्ड, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट सवाल हमारा है The most reduce male gametophyte, देखो यार ये इंपॉर्टेंट सवाल है बहुत ज़्यादा ना, जितना इतना पीछे जाओगे मतलब ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। तो ब्रायोफाइटा की अगर बात करते हैं शुरुआत में तो आप पढ़ोगे, आपने देखा भी होगा कि भैया ऐसा है, वहाँ गैमेटोफाइट की अपनी एग्जिस्टेंस होती है, स्पोरोफाइट की अपनी होती है। टेरिडोफाइटा में भी बड़ा सा गैमेटोफाइट होता है। धीरे धीरे एडवांस में आओगे, आगे आगे आते रहोगे तो आपको रिड्यूस्ड गैमेटोफाइट मिलने वाले होते हैं, ठीक है ना। तो सबसे रिड्यूस जो होगा वो एंजियोस्पर्म में होगा। तो इन ऑप्शन में जो भी आपका एंजियोस्पर्म होगा वही आपका आंसर होगा। ध्यान रखना एंजियोस्पर्म आपको कुछ नहीं, मैंगो आपका एंजियोस्पर्म है, इंपॉर्टेंट है। बाकी ये टेरिडोफाइटा है, ये आपका टेरिडोफाइटा है, ये आपका जिम्नोस्पर्म है, तो आंसर आपका होगा मैंगो, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट सवाल हमारा है, how many meiotic divisions are required to produce 400 male gamete in Capsella. यार ये देखो कैप्सेला मतलब आप ध्यान रखना वो पोलीगोनम टाइप की बात कर रहे होते हैं, कैप्सेला से घबराना नहीं होता, ठीक है ना। तो वही सिंपल है, 400 मेल गैमेट बनाने हैं, मतलब आपका इंपॉर्टेंट है, देख लो मियोटिक डिवीजन पूछे कितना, मियोसिस। अब आप समझो एक आपका जो पोलन ग्रेन होता है उसके अंदर दो मेल गैमेट होते हैं और एक पोलन मदर सेल से चार पोलन ग्रेन बनते हैं। तो एक पोलन ग्रेन मदर सेल से इसका मतलब कितने बने, आठ मेल गैमेट बनेंगे, ठीक है ना। ध्यान रखना एक पोलन मदर सेल से चार पोलन ग्रेन बनेंगे और एक के अंदर दो दो मेल गैमेट होते हैं तो आठ मेल गैमेट बन जाएंगे आपके किससे, एक पोलन मदर सेल से। तो पूछे कितने मियोसिस होंगी 400 के लिए, तो एक से आठ बन रहे हैं तो 400 मेल गैमेट कितने से बनेंगे, समझ आई बात। तो यहाँ पर आप देखो क्या क्या ऑप्शन है, 10। अगर आपकी 30 मियोसिस होंगी, देखो ध्यान से देखना, अगर आपकी 30 मियोसिस होंगी तो नहीं होगा, आपकी 50 मियोसिस होंगी तो 50 मियोसिस के बाद आपके 200 पॉलन ग्रेन बनेंगे और 200 पॉलन ग्रेन के अंदर आपका कितने मेल गैमेट होंगे, 400, क्योंकि एक के अंदर दो दो होते हैं। तो आपका आंसर होगा यहाँ 3, ऑप्शन नंबर 3। नेक्स्ट सवाल है हमारा, the pollen grain of angiosperm are shed from pollen sac. तो यार इंपॉर्टेंट सवाल है, देखो ऐसा है एनसीईआरटी ने लिखा है कि 60% जो प्लांट होते हैं उनके अंदर पोलन ग्रेन जब शेड होते हैं तो वो टू सेल्ड स्टेज में होते हैं, बाकी में फोर सेल्ड थ्री सेल्ड होते हैं। तो यार यहाँ हमारा आंसर जो है वो बाई सेल्ड ही हम लगाएंगे क्योंकि ज़्यादातर में वैसे ही होता है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा, which of the following pair is haploid structure. इनमें से कौन हैप्लोइड है भाई, ध्यान से देख के रखना, इंपॉर्टेंट होते हैं ये सब सवाल। Central cell, generative cell, pollen mother cell, ये तो कट गया, दूसरा तो है नहीं, ये तो डिप्लॉइड डिप्लॉइड है दोनों। आर्चिस्पोरियल सेल डिप्लॉइड होती है, एंटीपोडल हैप्लॉइड होती है, ये भी कट गया। ट्यूब सेल हैप्लॉइड होती है, टेपेटल सेल मल्टी न्यूक्लियर डिप्लॉइड होती है, तो ये भी कट गया। तो आपका आंसर है central cell and generative cell. देखो यार ऐसा है, सेंट्रल सेल में आपका दो एन प्लस एन मिलते हैं, सेंट्रल सेल में आपका एन प्लस एन मिलता है, तो एन प्लस एन अभी डिप्लॉइड नहीं है। Just before the fertilization they will get fuse together to form the secondary nucleus, तब आप डिप्लॉइड कहोगे, अभी वो हैप्लॉइड स्ट्रक्चर ही होती है। तो आपका यहाँ ऑप्शन होगा नंबर वन, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट सवाल हमारा है, in the list given below how many structure are haploid. तो वही बात है, पोलन मदर सेल डिप्लॉइड होती है, जनरेटिव सेल हैप्लॉइड होती है, मेल गैमेट हैप्लॉइड होता है, आर्चिस्पोरियम डिप्लॉइड होती है, सेंट्रल सेल अभी तो हैप्लॉइड ही है, पोलन ग्रेन आपका हैप्लॉइड होता है, सिनर्जिड आपकी हैप्लॉइड होती है, न्यूक्लियस आपका डिप्लॉइड होता है, फ्यूनिकल आपका डिप्लॉयड है, पेरिस्पर्म आपका न्यूसेलस है, डिप्लॉयड होगा। तो यार यहाँ पर हमारा है एक और मेल गैमेट दो और सेंट्रल सेल तीन और पोलन ग्रेन चार और सिनर्जिड पाँच, तो आपका ऑप्शन नंबर वन होगा, ठीक है ना। ये थोड़ा ध्यान रखना, पेरिस्पर्म क्योंकि वो वो भी न्यूसेलस ही होता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल हमारा है plant embryology is the study of, plant embryology क्या कहते हैं भैया? देखो प्लांट के एम्ब्रियोलॉजी में स्पोरोजेनेसिस भी पढ़ते हैं, सिनगैमी भी पढ़ते हैं, एम्ब्रियोजेनी भी पढ़ते हैं, सब पढ़ते हैं जब आप इसकी स्टडी करते हो, ठीक है ना। तो वो आपका आंसर होगा ऑल ऑफ देम। तो ये यहाँ तक थे हमारे कुछ दस क्वेश्चन। इसके बाद आपको जो नेक्स्ट वीडियो आएगी ध्यान से देखना, वो आपको ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज वाले चैप्टर के कुछ क्वेश्चंस होंगे इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। तो बने रहेगा हमारे साथ लगातार, पूरी वीडियो देखना, आपके काम ही आएगा, काम की चीज़ें पाँच मिनट लगती हैं देखने में, ठीक है ना। बहुत बहुत धन्यवाद होगा, देखते भी रहोगे तो मुझे भी फायदा होगा यार, थोड़ा बहुत फायदा तो होगा ही, खैर देखो जो बात है, लेकिन आपका बहुत फायदा होगा, पेपर आपका है, ठीक है ना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, शुक्रिया बहुत बहुत देखने के लिए।